जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताएंगे अग्निवीर आर्मी की जो भर्ती है उसके लिए उम्र सीमा क्या रहेगी 2025 वाली जो आने वाली नई भर्ती है अग्निवीर आर्मी की, उसके लिए उम्र सीमा क्या रहेगी इस वीडियो में आपको बताएंगे। एज कट ऑफ क्या रहेगा, ध्यान से देखना। इस वीडियो में हम आपको जीडी की बताएंगे, जीडी की। आने वाली वीडियो में हम आपको ट्रेडमैन, टेक्निकल और क्लर्क की बताएंगे कि उस भर्ती के लिए उनके लिए कितनी उम्र चाहिए, क्या उन भर्तियों के लिए अग्निवीर ट्रेडमैन टेक्निकल क्लर्क के लिए उम्र में छूट मिलेगी या नहीं मिलेगी, वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। अगर वीडियो चाहिए होगी नीचे ट्रेडमैन लिख देना, अगर ट्रेडमैन की चाहिए होगी, अगर क्लर्क की चाहिए होगी तो क्लर्क लिख देना, अगर टेक्निकल की चाहिए होगी तो टेक्निकल लिख देना। इस वीडियो में हम आपको जीडी की उम्र सीमा बताएंगे 2025 वाली जो भर्ती होने वाली है। देखिए जो हम आपको उम्र सीमा बताएंगे वही रहने वाली है, लगभग वही रहेगी जो अभी मैं आपको बताऊंगा। आप इस उम्र सीमा पर अगर आप हो तो अपने 25 वाली भर्ती की तैयारी शुरू कर देना। चलो आपको बताते हैं। देखिए आने वाले समय में इसी चैनल पर 2025 वाली भर्ती का सिलेबस क्या होगा, जीडी का क्या होगा, क्या डॉक्यूमेंट चाहिए फॉर्म भरने के लिए, फॉर्म कब आएंगे, पूरी जानकारी इसी चैनल पर मिलेगी। अगर पहली बार देख रहे हो ना चैनल को तो सब्सक्राइब कर लेना Army Dost को, जुड़ जाना Army Dost के साथ। अग्निवीर की कोई भी खबर आती है भर्ती को लेकर सबसे पहले मिल जाती है। चलो आपको बताते हैं। देखिए अग्निवीर जीडी 2025 के लिए जो उम्र रहेगी, देखिए दोस्तों आपकी जो रहेगी वो साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष ही रहेगी। अब इसमें एज कट ऑफ कौन से वर्ष से लेकर कौन से वर्ष तक फॉर्म डलेगा वो आपको बता देते हैं। उम्र आपको क्लियर कर देता हूं, साढ़े सत्रह से इक्कीस ही रहेगी, ठीक है, जीडी के लिए। अब एज कट ऑफ बता देता हूं 2025 वाला। अगर आपकी उम्र 1 अक्टूबर 2004 से लेके 1 अप्रैल 2008 के बीच, अगर इसके बीच में कोई भी डेट ऑफ बर्थ है आपकी तो आपका फॉर्म लग जाएगा। इसके अंदर होना चाहिए 1 अक्टूबर 2004 से लेके 1 अप्रैल 2008 के बीच बीच किसी भी राज्य में रहते हो अग्निवीर जीडी के लिए आपका फॉर्म डल जाएगा, आप भर्ती देख सकते हो। देखिए फॉर्म भरने के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन सब कुछ आपको आने वाले समय में इसी चैनल पर अपडेट मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।